नमस्कार, मैं Praveen bajpai अपने YouTube channel math with Praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज जो पेपर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है S S C M T S दो हज़ार बाईस का पेपर, जो आपका आठ मई दो हज़ार तेईस को फर्स्ट शिफ्ट में हुआ है। उसके जितने भी मैथ्स के क्वेश्चन हैं उनको एक advance approch के साथ आज की क्लास में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। तो अगर आपका टारगेट कोई भी एस एस सी का एग्जाम है तो ये क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। स्पेशली S S C M T S दो हज़ार तेईस वाले जो एस्पिरेंट हैं उनके लिए क्लास बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे दिया हुआ है एक व्यक्ति दो पॉइंट पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से दस किलोमीटर चलता है, फिर पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से दस किलोमीटर दौड़ता है और तीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से बस से तीस किलोमीटर का सफ़र करता है। तो व्यक्ति की औसत चाल क्या होगी? देखो, अगर डिस्टेंस अलग अलग होती है तो औसत चाल कैसे निकालते हैं, कुल दूरी बटे कुल समय। तो दूरी तो आपको पता है, यहाँ पे दस किलोमीटर की दूरी, यहाँ पे दस किलोमीटर की दूरी और यहाँ पे तीस किलोमीटर की दूरी। तो दस दस बीस और तीस कितना हुआ, पचास। अब टोटल टाइम निकाल लो भाई, दो पॉइंट पाँच किलोमीटर पर घंटे की चाल से अगर दस किलोमीटर गया तो टाइम कितना लगा, चार घंटे। यहाँ पे पाँच किलोमीटर पर घंटे की चाल से दस किलोमीटर गया, टाइम कितना लगा, दो घंटे। यहाँ पे तीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से गया, टाइम कितना लगा, एक घंटे। तो चार दो छः और एक सात, टोटल टाइम कितना लगा, सात घंटे। तो एवरेज स्पीड कितनी आ जाएगी, सात से काटेंगे, सात सत्ते उनचास, सात इक्यावन सात, कितना बचा तीन, जीरो उतारा, सात चौक अट्ठाईस, यानी कि सेवन पॉइंट वन फोर आएगा। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि एक क्रिकेट खिलाड़ी के दस पारियों में औसत रन जो है वो चालीस थे, उसे अपनी अगली पारी में कितने रन बनाने चाहिए जिससे कि उसके रनों का जो औसत है वो तीन की वृद्धि हो जाए। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखो, दस पारियों का जो एवरेज है वो कितना है, चालीस। ग्यारहवीं पारी में वो कितने रन बनाए ताकि एवरेज तीन बढ़ जाए, यानी कि चालीस प्लस तीन कितना हो जाए, तैंतालीस। तो अगली पारी यानी कि नई पारी ग्यारहवीं पारी में बनाए गए रन अगर निकालने हैं तो कुछ नहीं करना। देखो दस से ग्यारह हुआ यानी कितना बढ़ा, एक। यहाँ पे चालीस से तैंतालीस हुआ कितना बढ़ा, तीन। इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो और इसको इससे मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि जो ग्यारहवीं पारी है उसमें इसने कितने रन बनाए, तैंतालीस प्लस तीस, that mean तिहत्तर। क्लियर। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि अनिल जो है वो सचिन से बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत अधिक कुशल है। बारह पॉइंट पाँच का मतलब क्या हुआ, एक बटे आठ। बारह पॉइंट पाँच की फ्रैक्शन क्या होती है, एक बटे आठ, यानी कि हम कह सकते हैं ये अनिल है, ये सचिन है। अनिल सचिन से बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत अधिक कुशल है, यानी कि सचिन की अगर कुशलता आठ है, यानी कि सचिन अगर एक दिन में आठ लड्डू बनाता है तो अनिल कितने बनाता है, नौ। अब आगे क्या दिया हुआ है, यदि सचिन अकेले किसी कार्य को दस दिन में पूरा करता है तो अनिल उस कार्य को कितने दिन में करेगा। देखो अनिल जो है, सचिन जो है इस कार्य को कितने दिन में करता है, दस दिन में, और एक दिन में लड्डू कितने बनाता है, आठ, यानी कि टोटल वर्क कितना हो गया, आठ इंटू दस। अब इसी काम को यानी कि अस्सी काम को अगर अनिल से कराना है तो कितना समय लगेगा, अस्सी बटे नौ, यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि एक्स, वाई और जेड एक साझेदारी में हिस्सा लेते हैं। एक्स शुरुआत में कुछ राशि का निवेश करता है, चार माह के बाद वाई एक्स की राशि से तीन गुना राशि का निवेश करता है और हिस्सेदारी की शुरुआत से नौ माह के बाद जेड जो है वो वाई की राशि से दो गुना राशि का निवेश करता है। यदि वार्षिक लाभ जो है वो पैंतालीस हज़ार है तो उसमें वाई का हिस्सा क्या होगा। कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखो मान लेते हैं एक्स जो है वो ए रुपये लगाता है, कितने समय के लिए, टोटल बारह माह के लिए लगाता है। क्लियर। उसके अलावा वाई जो है वो चार माह के बाद आता है, यानी कि आठ माह के लिए वो पैसा लगाएगा अगर पूरा व्यापार एक साल के लिए चल रहा है, और वो एक्स की राशि से तीन गुना राशि निवेश करता है, यानी कि अगर एक्स जो है वो ए धनराशि निवेश करता है तो ये कितना निवेश करता है, थ्री है। उसके बाद जो जेड है और हिस्सेदारी की शुरुआत से नौ माह के बाद आता है, यानी कि वो केवल पैसा तीन माह के लिए लगाता है, कितना, बाई की राशि से दोगुना, यानी कि कितना, सिक्स है। क्लियर। तो इसे ए से ए आपका कैंसिल हो गया, कितना आ गया ये बारह, और ये कितना आ गया आपका चौबीस, और ये कितना आ गया छः तीन अठारह। इसे छः से काट सकते हो, छः दूनी बारह और छः चौक चौबीस और छः तीन अठारह, यानी कि इनके जो प्रॉफिट का अनुपात होगा वो कितना होगा, दो चार और तीन, चार तीन सात दो नौ का प्रॉफिट हुआ, लेकिन क्वेश्चन में कितने का हो रहा है, पैंतालीस हज़ार का, यानी कि एक की वैल्यू कितने के बराबर, पाँच हज़ार के बराबर। तो आपको क्या निकालना है, बाई का हिस्सा। बाई का हिस्सा कितना होगा, चार पंचे बीस, यानी कि तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है अर्धवार्षिक रूप से देय दस परसेंट वार्षिक नामित दर के अनुरूप प्रभावी वार्षिक ब्याज दर क्या होगी, यानी कि अर्धवार्षिक रूप से आपको बताना है। अगर वार्षिक ब्याज दस परसेंट है तो इसको अगर अर्धवार्षिक कैलकुलेट किया जाए तो ब्याज कितना देना पड़ेगा। देखो अर्धवार्षिक रेट क्या होगी, पाँच परसेंट। अब देखो पहले अर्धवार्षिक में आपको ब्याज कितना देना पड़ेगा, यानी कि पहले छमाही में पाँच परसेंट, दूसरी छमाही में पाँच परसेंट तो मिलेगा ही मिलेगा या देना पड़ेगा, और इस पाँच पे पाँच परसेंट और यानी कि पॉइंट टू फाइव परसेंट ब्याज और देना पड़ेगा, यानी कि टोटल ब्याज कितना हुआ, ten point two five percent. Clear. यानी कि आपको वार्षिक से छमाही में ब्याज को बस बदलना है अगर चक्रवृद्धि ब्याज हम कैलकुलेट करते हैं। क्लियर। तो पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि आठ सेंटीमीटर, सत्ताईस सेंटीमीटर और चौंसठ सेंटीमीटर भुजाओं वाले एक घनाभ को पिघलाकर एक नया घन बनाया जाता है। घनाभ और घन के कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का क्रमशः अनुपात कितना होगा। आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई थ्री डी फिगर से हम दूसरा थ्री डी फिगर बनाते हैं तो उनके आयतन बराबर होते हैं। अगर हम कोई टू डी फिगर से दूसरा टू डी फिगर बनाते हैं तो उनके परिमाप बराबर होंगे। तो इसका मतलब है जो घनाभ का आयतन है वो घन के आयतन के बराबर होगा। तो घन का आयतन कितना होता है, भुजा क्यूब, और घनाभ का आयतन क्या होगा, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई।
तो अगर हम ए की वैल्यू निकालें तो इसका क्यूब रूट क्या होता है दो, और इसका क्या होता है तीन, इसका क्या होता है चार, यानी कि तीन दूनी छः चौक चौबीस, यानी कि ए की वैल्यू कितनी आ गई आपकी चौबीस। अब घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, टू लंबाई गुणे चौड़ाई प्लस चौड़ाई गुणे ऊंचाई प्लस ऊंचाई गुणे लंबाई, और घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है सिक्स ए स्क्वायर, तो दो से कट जाएगा। अब इसकी वैल्यू रख दो यहाँ पे, एल की वैल्यू कितनी है आठ इंटू कितना हो जाएगा आपका चौबीस प्लस चौबीस इंटू नहीं आठ इंटू कितना हो जाएगा आपका आठ इंटू सत्ताईस, कितना होगा आठ इंटू सत्ताईस प्लस सत्ताईस इंटू चौंसठ प्लस चौंसठ इंटू आठ और बटे नीचे कितना आ जाएगा थ्री, और ए स्क्वायर का मतलब चौबीस इंटू चौबीस। क्लियर। अब इसको सॉल्व कर लो, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आठ सत्ते छप्पन और आठ दूनी सोलह, पाँच कितना हुआ इक्कीस, सत्ताईस और चौंसठ को मल्टीप्लाई करेंगे तो सत्रह सौ अट्ठाईस आएगा, और चौंसठ और आठ को मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच सौ बारह आएगा। नीचे कितना हुआ तीन इंटू चौबीस इंटू चौबीस। अब इसको जोड़ लो भाई, दो सौ सोलह, सत्रह सौ अट्ठाईस और पाँच सौ बारह, ये कितना हो गया आठ दो दस छः सोलह, और यहाँ पे चार और एक कितना हो गया आपका पाँच, सात पाँच बारह और दो कितना हो गया आपका चौदह, और यहाँ पे कितना हुआ दो, यानी कि कितना आ गया आपका चौबीस सौ छप्पन बटे नीचे तीन इंटू चौबीस इंटू आपका चौबीस। ये आठ से कट जाएगा, आठ तिया चौबीस और ना जाने का जीरो, आठ सत्ते छप्पन और आठ तिया चौबीस, तीन तिया नौ, नौ से गुणा करो यानी कि ऊपर कितना आएगा तीन सौ सात और नीचे नौ चौक छत्तीस, नौ दूनी अठारह और तीन कितना हुआ आपका इक्कीस, यानी कि तीन सौ सात बटे दो सौ सोलह आएगा। यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि सेल में एक वाटर प्यूरीफायर को उसके वास्तविक मूल्य पर दस परसेंट के बट्टे के साथ बेचा जाता है। एक स्टोर बाइड सेल के परिणाम स्वरूप प्यूरीफायर पर पंद्रह परसेंट का अतिरिक्त बट्टा दिया जाता है। वास्तविक मूल्य पर कुल बट, कुल बट्टा कितना होगा, यानी कि आपसे ओवरऑल डिस्काउंट पूछ रहा है, तो ओवरऑल डिस्काउंट निकाल दो, कितना दस का दिया गया फिर पंद्रह का दिया गया, तो दस प्लस पंद्रह माइनस दस इंटू पंद्रह बट्टे हंड्रेड, यही आपका ओवरऑल डिस्काउंट होगा। क्लियर। तो दस और पंद्रह कितना हुआ आपका पच्चीस, और यहाँ पे कितना आ जाएगा वन पॉइंट फाइव, इसमें से घटा दो यानी कि तेईस पॉइंट फाइव का ओवरऑल डिस्काउंट होगा। तो चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, मौखिक कर सकते हैं। एक व्यक्ति पॉइंट फाइव मीटर पर सेकेंड की चाल से चल सकता है, वह आठ मिनट में कितनी दूरी तय करेगा? तो आठ से आठ मिनट में कितनी दूरी तय करेगा, तो दूरी बराबर क्या होता है चाल गुणे समय। तो चाल कितनी है पॉइंट फाइव और समय कितना है आठ, और इंटू ये कितना हो जाएगा अगर इसे सेकेंड में चेंज करेंगे आठ इंटू साठ, तो छः अठे अड़तालीस पंचे आपका कितना हो जाएगा दो सौ चालीस। क्लियर।
क्योंकि पॉइंट अगर हटा दो, इसे आप ऐसे भी समझ सकते हो, तो अगर आप जीरो से इसे मल्टीप्लाई कर दोगे तो पॉइंट इसका हट जाएगा, यानी कि पाँच इंटू आठ इंटू छः हुआ, पाँच अट्ठे चालीस और छः चौक कितना हुआ चौबीस, दो सौ चालीस हो जाएगा। तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है एक तार वर्ग के आकार में है जिसकी भुजा चवालीस सेंटीमीटर है, इसे मोड़कर एक वृत्त बनाया जाता है, इस वृत्त की त्रिज्या क्या होगी। तो मैंने आपको इससे पहले वाले क्वेश्चन में क्या बताया था कि अगर थ्री डी फिगर से कोई थ्री डी फिगर बनाते हैं तो आयतन बराबर होते हैं, और अगर टू डी फिगर से कोई टू डी फिगर बनाते हैं तो उनके परिमाप बराबर होते हैं, यानी कि वर्ग से अगर वृत्त बनाया जाएगा तो परिमाप बराबर होंगे। अब वर्ग का परिमाप क्या होगा, फोर ए, तो फोर ए का मतलब चार चक्कू सोलह, चार चक्कू सोलह और एक सत्रह, और ये किसके बराबर होगा, वृत्त के परिमाप के बराबर। तो वृत्त का परिमाप क्या होता है, उसकी परिधि, यानी कि टू पाई are, तो दो इंटू बाईस बट्टे सात और इंटू are, तो बाईस से काटेंगे बाईस अट्ठे एक सौ छिहत्तर, दो से काटेंगे तो कितना हुआ चार, चार सत्ते अट्ठाईस, यानी कि आर की जो वैल्यू है वो कितनी आ गई आपकी अट्ठाईस। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है एक धनराशि पर दो वर्ष के लिए तीस प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित होता है और साधारण ब्याज के बीच का जो अंतर है वो छत्तीस सौ रुपये, तो वह धनराशि क्या होगी। तो आपको पता होना चाहिए दो साल का सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट का जो डिफरेंस होता है वो आर का आर परसेंट होता है। तो तीस का तीस परसेंट कितना हुआ, नौ परसेंट, तो नौ परसेंट की वैल्यू जो है वो कितने के बराबर है, छत्तीस सौ के बराबर है। तो एक परसेंट की जो वैल्यू है वो कितने के बराबर आई आपकी, चार सौ के बराबर आई। तो सौ परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, दो जीरो और चिपका दो, यानी कि टोटल कितना हो जाएगा आपका चालीस हज़ार। तो पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, पूछ रहा है कि चार और छः का तृतीय अनुपाती क्या होगा। तो हमने मान लिया एक्स होगा, तो अगर तीन संख्याएं समानुपात में तो बीच वाली का वर्ग आसपास वाले के, यानी कि बीच वाले का वर्ग मतलब छत्तीस, आसपास वाले के गुणनफल के बराबर होगा। तो चार नाम छत्तीस, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नौ। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है एक वस्तु पर पाँच परसेंट और आठ परसेंट दो क्रमागत मूल्य वृद्धि के लिए समतुल्य जो वृद्धि है वो क्या होगी, यानी कि अगर पाँच परसेंट और आठ परसेंट की वृद्धि की जाती है तो टोटल वृद्धि कितनी होगी। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पाँच प्लस आठ और प्लस कितना होगा, पाँच इंटू आठ बटे हंड्रेड। आपको फार्मूला पता होगा, M one plus M two plus minus M one into M two बटे हंड्रेड। आप कुछ भी बना सकते हो formula, D one plus D two या X plus Y plus minus X Y upon hundred, कुछ भी फार्मूला बना सकते हो यहाँ पे। तो आठ पाँच कितना हुआ तेरह, और ये कितना हुआ चालीस बटे सौ, यानी कि पॉइंट फोर होगा, यानी कि कितना आ जाएगा आपका तेरह पॉइंट फोर होगा। तो तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, इसे बस सॉल्व करना है आपको। देखो आठ का क्यूब क्या होता है पाँच सौ बारह, पॉइंट कितने अंक के बाद लगेगा, तीन अंक के बाद। यहाँ पे सात का क्यूब क्या होता है आपका तीन सौ तैंतालीस, तो पॉइंट कितने अंक के बाद लगेगा, तीन अंक के बाद। और यहाँ पे टू पॉइंट फाइव टू है तो पॉइंट सभी में तीन अंक के बाद है, तो यहाँ पर भी तीन अंक के बाद लाने के लिए जीरो ऐड कर देंगे। बस इसे जोड़ लो, two point five two zero point तीन सौ तैंतालीस और पॉइंट पाँच सौ बारह, तो तीन दो पाँच, चार और एक पाँच और एक कितना हुआ सात, पाँच पाँच दस, तीन तेरह और तीन, यानी कि three point three seven five. तो चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि एक मिश्रण में दूध और पानी का जो अनुपात है वो पाँच अनुपात दो है। यदि मिश्रण में चार लीटर पानी मिला दिया जाए तो अनुपात कितना हो जाता है, पाँच अनुपात चार हो जाता है। तो दिए गए मिश्रण में दूध की मात्रा क्या होगी। देखो दूध और पानी का अनुपात कितना है, पाँच अनुपात दो। अगर हम इसमें क्या मिलाते हैं, चार लीटर पानी मिला देते हैं। डायरेक्ट आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो, यहाँ पे कुछ करने की जरूरत है ही नहीं, लिखने की भी जरूरत नहीं है। देखो पाँच अनुपात कितना है आपका, दो है, ठीक है। चार लीटर पानी मिलाया तो अनुपात कितना हो गया, पाँच अनुपात चार। आपको पता है कि अगर पानी मिला रहे हैं तो दूध की सेहत पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दूध पाँच है तो यहाँ पर भी पाँच है। पानी कितना हो गया, दो से चार हो गया, यानी कि दो रेशियो की वैल्यू चार के बराबर, तो एक रेशियो की वैल्यू दो के बराबर। तो पूछ क्या रहा है यहाँ पे, पूछ रहा है दूध की मात्रा क्या होगी, तो पाँच रेशियो की वैल्यू क्या हो जाएगी, पाँच दूना दस, यानी कि दूसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि ए द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। सही जो नहीं है वो आपको बताना है। ए द्वारा वस्तु आर पर किया गया व्यय, ए द्वारा वस्तु आर पर कितना व्यय किया गया अस्सी। बी द्वारा वस्तु क्यू पर किया गया व्यय, बी द्वारा वस्तु क्यू पर किया गया व्यय कितना है सत्तर। पर किए गए व्यय से यानी कि कंपेरिजन कितना करना है, अट्ठाईस पॉइंट फाइव सिक्स प्रतिशत अधिक है, यानी कि ये वाला ये वाला जो है इससे क्या इतना अधिक है, निकाल लो भाई ये कितना अधिक है दस, तो दस सत्तर दस को जो है सत्तर से कंपेरिजन करना है इंटू हंड्रेड, तो ये कितना जाएगा सौ बट्टे सात, तो ये कितने बार जाएगा सात इक्कन सात, यानी कि आपका सात इक्कन सात एक आएगा, मतलब एक से शुरुआत होगी, सात इक्कन सात और फिर कितना बचा तीन जीरो सात चौक अट्ठाईस, यानी कि चौदह पॉइंट कुछ आएगा, लेकिन यहाँ पे ये दिया हो तो ये वाला गलत है। दूसरा देखो ए द्वारा पी और क्यू पर किया गया औसत व्यय, ए द्वारा पी और क्यू पर किया गया औसत व्यय चालीस और साठ, इसका औसत कितना हुआ सौ का आधा कितना हुआ पचास, औसत व्यय कितना है पचास। बी द्वारा आर और एस पर किया गया औसत व्यय, बी द्वारा आर और एस पर, आर और एस पर कितना किया गया नब्बे और पचास कितना हुआ एक सौ चालीस, उसका आधा कितना सत्तर, का डिफरेंस बीस है, बिल्कुल बीस है, यानी कि ये वाला सही है ये वाला गलत है, तो गलत वाला ही बताना है, यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि रोहन अकेले किसी कार्य को दस दिन में कर सकता है और मोहन अकेले उसी कार्य को पंद्रह दिन में कर सकता है।
अगर वो मिलकर काम करे तो काम कितने दिन में होगा। तो सिंपल क्वेश्चन है, रोहन किसी कार्य को दस दिन में कर सकता है, मोहन जो है वो पंद्रह दिन में करता है, तो टोटल काम कितना हो गया तीस। ये एक दिन में तीन लड्डू बनाता है, ये दो बनाता है, साथ मिलकर काम करेंगे तो पाँच लड्डू बनेंगे, टोटल काम कितने दिन में होगा पाँच छक्का तीस, यानी कि तीसरा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, दिया हुआ है कि एक व्यक्ति ने एक रुपए में तीस पेन की दर से कुछ पेन खरीदे, कुछ पेन खरीदे, तीस पेन की दर से कुछ पेन खरीदे, ठीक है, और उन्हें एक रुपए में बीस की दर से बेच दिया, उसका लाभ कितना होगा। एक रुपए में तीस की दर से खरीदे और एक रुपए में बीस की दर से बेच दिए, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। देखो सी पी क्या है, वो भाई तीस पेन जो है खरीद रहा है कितने के, एक रुपए के, और बेच कितने के रहा है, बीस पेन जो बेच रहा है वो कितने के बेच रहा है, एक के बेच रहा है। तो एस पी और सी पी निकाल लो, सी पी कितना हो गया आपका बीस और एस पी कितना हो गया तीस, यानी कि कोई चीज़ अगर बीस की खरीदी और तीस की बेच रहा है तो इसका मतलब है कितने का फायदा हुआ उसे, दस का फायदा हुआ, तो दस का फायदा हुआ बीस पे, तो सौ पे कितना होगा, सिंपल है। ऐसे क्वेश्चन में क्या करते हैं, या तो वस्तु को कांस्टेंट करते हैं या प्राइस को हम लोग कांस्टेंट करते हैं, ठीक है। यानी कि हमें ये पता चल गया यहाँ पे कि उसने टोटल कितने का खरीदा, बीस का खरीदा और बेचा कितने का, तीस का, तो फायदा कितना हुआ पचास परसेंट। क्लियर। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे पूछ रहा है आपसे कि कंपनी क्यू और एस में महिला कर्मचारियों की संख्या क्या है। ये टोटल एम्प्लॉय हैं और ये पुरुष हैं, तो महिला कर्मचारियों की संख्या किसमें, क्यू और एस में निकालनी है। देखो क्यू में महिलाएं कितनी होंगी, अगर बारह सौ चालीस टोटल एम्प्लॉय हैं, इसमें से तीन सौ पचास पुरुष जो है माइनस करो जीरो, चौदह में से पाँच गया तो कितना बचा नौ, और यहाँ पे ग्यारह में से तीन गया तो कितना बचा आठ, यानी कि यहाँ पे महिलाएं कितनी आ गई आठ सौ नब्बे। और आ एस में कितनी है, देखो यहाँ पे आठ सौ पच्चीस में से आपका तीन सौ चालीस जाएगा तो पाँच, और बारह से चार गया तो कितना बचा आठ, सात से तीन गया तो कितना बचा आपके पास चार, तो यहाँ पे चार सौ पचासी महिलाएं, टोटल कितनी हो गई पाँच नौ आठ सत्रह, आठ चार बारह और एक कितना हुआ तेरह, तेरह सौ पचहत्तर। तो चौथा वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, मुझे इस क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट लग रहा है, अभी सॉल्व करते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है मुझे लगता है गलत है। क्या आएगा, देखो यहाँ पे छाछठ है, माइनस जब इसे सॉल्व करोगे पचपन बटे चवालीस हो जाएगा, यानी कि ग्यारह पच्चीस पचपन और ग्यारह चौक चवालीस, माइनस ग्यारह तिया तैंतीस और ग्यारह दूनी बाईस, ये तो आएगा। और नीचे कितना होगा, देखो तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, यानी कि तेरह बटे दो और माइनस का वन होगा, ठीक है। तो अगर हम ऊपर चार एल सी एम ले लें तो कितना हो जाएगा, छः चौक चौबीस, छः चौक चौबीस और दो कितना हुआ छब्बीस, माइनस का पाँच और यहाँ पे कितना हो जाएगा छः, और नीचे कितना तेरह में से दो गया तो ग्यारह बटे दो, तो दो से दो कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे कितना जाएगा आपका, देखो अगर इसमें से दो सौ चौंसठ में से ग्यारह जाएगा तो दो सौ तिरपन बचा, नीचे कितना ग्यारह इंटू दो, तो ग्यारह से काटेंगे ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह तिया तैंतीस, यानी कि तेईस बटे दो, that mean आपका ग्यारह पॉइंट फाइव आएगा मेरे हिसाब से, ठीक है। तो इसका जो आंसर है वो गलत दिया हुआ है, ठीक है, बाकी आप देख लीजिएगा। उसके अलावा अगला क्वेश्चन आप लोग देख पा रहे होंगे, सिंपल क्वेश्चन ये भी है, इसे सॉल्व कर लो। देखो आठ में से चार गया तो कितना बचा चार, और छत्तीस में से आपका चौबीस गया तो कितना बचा बारह, तो कितना हुआ सोलह आपका, ठीक है। तो बस आठ हज़ार और डिवाइड करेंगे दस से, इंटू कितना हो गया सोलह, तो सोलह अट्ठे कितना होगा आपका एक सौ अट्ठाईस, दो जीरो और बढ़ा दो, यानी कि पहला वाला जो ऑप्शन है वो आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो उम्मीद करता हूँ कि अगर आपने पूरी क्लास देखी होगी तो सारे क्वेश्चन आप अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। करना क्या है, इस क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।